हेलो फ्रेंड्स कैसे हैं आप लोग तो लास्ट वीडियो जैसे की मैंने बनाया था सबसे पहले ड्राइविंग के पार्ट पर की ड्राइविंग का डर कैसे दूर करते हैं जैसे आपको डर लगता है तो मुझे वो वीडियो जादर लोगों ने भी देखा नहीं है बर जिन ल सारी चीज़े क्या होती है क्लच गेर बॉक्स और स्टेरी एंड आज जो सबसे जो एक बेसिक चीज़ है कार को चलाने के लिए अगर आप मैनुवल कार चलाना चाहते हैं तो क्लच जब लोग रिलीस करते हैं तो लोग को काफी प्रॉबलम आती रिलीस करने में कार तो आज वही चीज़ में आपको बताने वाला है कि आपको कि सुट्रीके से अपने क्लच का यूज करना है कहां कैसे करना है तो पर नद ब्रॉश में आपको क्लिए तो ब्ल के सारे दै क्लच रिलेटेड इस वीडियो में क्लियर हो जाएंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को तो अब सबसे पहले मैं बात करता हूँ बेसिक्स के साथ जो की कार के सबसे बेसिक हैं तो सबसे पहले आता है आपका स्टीरिंग वील तो जैसे कि आपको सबको पता ही है बट मैं एक बार पहले ये चीज़े क्लियर कर दूँ ये एक मिनिट लगेगा इसको क्लियर करने में सो सबसे पहले आपकी सेरिंग वील आती इससे आप कार को मैनुवर करते हैं यही मेन चीज है कार को जो डिरेक्शन देती है चलाने में जो आपके सेकंड मेन चीज आ जाती है वो है आपका गेर बॉक्स यह है आपका gear box तो यसी कि gear box होता है कईsta एक्स्टा sixth gear का तो कोई issue ही नहीं वो तो आप जब चलाने लगेंगे तो आप सीख जाएंगे उसकी कोई बड़ी problem नहीं है main issue कहाँ पे आता है gear box के साथ gear box का काम बेसिकली यही होता है जो power engine generate कर रहा है वो power को आपकी wheel से connect करने का काम करता है यह transmission या gearbox इसका काम basically यही होता है कि अलग-अलग ratios में engine को power प्रोवाइड करता है यह अलग-अलग gears में सबसे first जो आपकी सबस्यादा confusion मचती लोगों को वो यही होती है कि first gear में car को कैसे हम pick करेंगे तो first gear आप जैसे की देख सकते हैं ऐसे लगता है gears तो basically सबको लगाना आता ही होगा एक बार मैं फिर से बता देता हूँ कि यह आप इधर इसको पूरी तरीके से left करेंगे और आगे की तरफ कर देंगे तो यह हो जाएगा आपका first and आपको फिर क्या करना है इसी side रखना है gear को इधर नहीं लाना है कई लोग का technique ऐसे होती कि first लगाते हैं फिर उसके बाद second कब लगाते हैं ऐसे neutral करने बाद फिर ऐसे second लगाते हैं तो आप इन दोनों technique में से कोई भी उसका सकते हैं ऐसे neutral करके फिर second लगा सकते हैं या मैं तो direct first से direct second पर जाता हूँ, मैं neutral पर नहीं आता हूँ, basically. डरेक्टर से first gear है, इसको left की तरफ रखता हूँ gear को, एंड ये second लगा देता हूँ. तो मेरी technique यह है, आपको अगर इन दोनों में से, जो भी comfortable लगती है, आप use कर सकते हैं, थान ही टेक्निक में कोई प्रॉब्लम नहीं है तो यह हो गया अपके गिर में जब आप एकदम आगे की तरफ कर देंगे सेकंड से यह सेकंड केंड और आप आगे की तरफ दैंगे आपका थर्ड गेर हो गया and third से सीधे पीछे ले आएंगे तो यह आपका fourth है and fifth आपका एकदम right की तरफ gear को ले जाके and आगे की तरफ कर देंगे तो यह होगा आपका fifth gear and reverse as it is आप जानते है mostly cars में ऐसे ही होता है एकदम right side लेके पीछे कर देंगे तो यह आपका reverse हो जाता है कई cars में यह knob होता है जैसे freestyle में भी आता है डीजल में knob तो डीजल में क्या होता है आपको यह उपर खीचना पड़ता है knob and उसके बाद फिर first gear की तरह यह second लग जाता है तो वो तो easy चीज़ है वो आप समझ जाएंगे basically आप problem कहा हाँ आती हो क्लच क्या हमेशा brake के साथ दबाना ज़रूरी है क्लच को release कैसे करते हैं कि क्लच को आप कितने धीरे धीरे release करें या बहुत speed में release करतें क्योंकि कई बार लोगों की car traffic में अक्सर बंद हो जाती है इसकी वज़े से तो आज इसी का आपको पूरी चीज दिखाने आला हूँ कि कैसे क्लच release करना चाहिए तो चलिए मैं आपको सबसे पहले क्लच release करके दिखाता हूँ कि आपको कैसे release करना है and end में एक और pro tip आपको बताने आलो जिसको आप practice करके क्लच में आप master हो जाएंगे आपकी कार बन नहीं होगी तो उसकी लिए वेट जरूर करीज़ा and सबसे जो primary चीज़े कार की handbrake तो यह आप सभी लोग जानते हैं इसको pull करने से यह handbrake चारो लग जाती है आपकी and जब आप इसको release करने तो आपके जो wheels हैं फ्री हो जाते हैं तो सबसे पहले चलाने के पहले सबसे पहले इसी को आपको down करना है कई लोग handbrake down करना ही भूल जाते हैं और उसके बाद direct gear लगा देते हैं और यह काफी normal है जब लोग नहीं नहीं कार चलाना start करते हैं मैं भी ऐसी करता था यह दिमाग से उतर जाते हैं तो सबसे पहले आपको handbrake जो है नीचे down करना है आपको उसके बाद ही आपको आगे बढ़ना है brake accelerator और clutch पे तो यह रहा आपका ABC accelerator brake and clutch तो सबसे पहले मैं आपको leg का movement बता दूँ कई लोग confused होते हैं कुछ लोगों को मैंने notice भी किया है कि वो right से तो accelerator प्रेस करते हैं यह जैसे कि आपका accelerator है वो तो प्रेस करते हैं लेकिन वो right से जो है बस accelerator ही प्रेस करते हैं left से उ ख्लेस दबाते हैं left से ब्रेक दबाने का जना कि लेफ्ट से अगर आप लेफ्ट से दबाएंगे तो आपको कंट्रोल नहीं आएगा ब्रेक पे आप बहुत जोर से ब्रेक लगा देंगे और कार आपकी एकदम रुख जाएगी तो ये काफी बड़ा एक्सिडेंट भी करवा सकती है आपका तो ये चीज हमेशा याद लेफ्ट पैर से लेफ्ट लेक से आप केवल क्लच यूज़ करेंगे बस लेफ्ट पैर का काम बस इतना है क्लच लगाना है बस ये काम है राइट से आपको बाकी दोनों चीज़े करनी है राइट से आपको एक्सिटर भी दबाना है एंड ड्रेक करनी है ये दोनों राइट मैं इसको ऐसे इस अक्सिलिटर प्रेस करता हूँ कहीं लोग इस तरफ करके भी करते तो यहांसे किरी करें करें कमपनी बहें करती कि थाता काथ चलाने में ज्यादा प्रॉब्लम कि उसके में में ना प्रॉब्लम है तो अभी मैं टस्दब आ रहा हूं और यहां पर मैंने लगा दिया है फर्स्ट केर अब आप देख सकते हैं बाहर से भी कार को सो आपको क्या करना है अगर आपकी डीजल कार है तो अगर आपके पास कोई 1000cc या 800cc की पेटरोल कार है तो उन कार्स में थोड़ा सा एक्सेलरेटर भी यूज करना रहता है तो यह मैंने डाल दिया फर्स्ट गेर अप देखे मैं क्लच कैसे करता हूँ मैं यह देखी मैं थोड़ा खर रिलिज किया मेरी कार चलने लगी जैसे कि आप बाहर पर देख सकते हैं मैं थोड़ा सा और रिवर्स पहले ले लेता हूं ताकि आपको और अच्छे से clarity दिखा है तो आपने जैसे देखा कि मेरी कार पेट्रोली है इसमें टॉर्क अच्छा खासा मिलता है तो यह clutch पही उठ जा रही है आप जैसे देख सकते हैं आपको थोड़ा सा पहले स्टार्टिंग में थोड़ा gently clutch को release करना है जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ मैंने थोड़ा थोड़ gently release किया and end पे आते आते जो है गाड़ी चलने लगी अब आप देख सकते हैं मैंने पूरा clutch छोड़ दिया कार अच्छे से चलने लगी है तो आप यह देख सकते हैं पूरा वापी से मैं पीछा जारा हूँ क्योंकि कैमरा में हमारा पीछे रह जारा है कार के साथ भाग नहीं सकता हूँ अभी जैसे कि आप देख सकते हैं यह हो गया पहली सिचुएशन कि आपको क्या करना है बस यह आपने क्लस दब आया है और मैं कौर बार आपको दिखाता हूँ आपको बस क्या करना है पहले स्टार्टिंग में थोड़ा जेंटली रिलीस करना है जैसी कार मूव करने लगे जैसे कि अभी मैंने कि जैनली रिलीस कि आप मेरी कार देखी मूव कर रही है अब जब एक बार एक दो सेकेंड मूव करने लगे तब आप पूरा क्लच छोड़ दीजिए आपकी कार स्ट्रॉल नहीं होगी तो यह रूल है कि आपको बस इतना काम करना है कि आपकी कार जैसी मूव करने लगे एक दो सेकेंड वेट करिया और पूरा क्लच जो है छोड़ दीजिए एक जटके से ना छोड़ी अराम से जैसे मैं छोड़ रहा हूं जैसे आप देख सकते है रिवर्स में भी मैंने छोड़ दीए तो यह होता है आपका तो जैसे कि आप देख लिया आपन कई लोग क्या करते हैं वो कार के मूव होने का वेट नहीं करते हैं वो ऐसे ऐसे छोड़ देते हैं कलच सो उसमें क्या होता है कार बंद हो जाती जैसे इस सिचुएशन में बंद हो गई अब मैं दिखाता हूं जिन कार्स में थोड़ा से एक्सलरेटर देनी की नीड होती है उनमें भी यही सेम चीज होती है उसके बाद यहां पे कार बंद हो जाती है कार के आपको मूव करने का वेट करना है जब आप मूवमेंट आ जाएगा कार में उसके बाद आप क्लेश थोड़ा तेजी से भी छोड़ेंगे तो बंद नहीं होगी कार अब मैं दुबारा से का करेंगे तो आपको दिखाता हूं कि एक्सलेरेटर के साथ कैसे उठाना है यहां पे लगा दिया क्लश डबाई एक्सलेटर के साथ उठाऊंगा तो आपको क्या करना है जैसी आपकी आप क्लच जैसे धीरे धीरे पहले रिलीस करी आप, आपने इतना रिलीस किया, एक पॉइंट पे आपकी कार वाइबरेट करने लगेगी, हलका हलका मूव करने का ट्राय करेगी, सारी कार्स करती है, भले ही वो मूव ना करें, लेकिन वो सिगनल देने लगेंगे, आपको हलका हलका वाइबरेट करने लगेंगी उस point पे आपको क्या करना है जैसे हलका हलका वाइबरेट कर रही कार आपको ले लेना है accelerator clutch के साथ जैसे ही car move करने लगती है as it is आप हटा लिजे pair अपने clutch से तो आप जैसे ही pair हटा लेंगे clutch से आपकी car अराम से चलने लगेगी तो यही simple से चीज है तो यह था मेरा वीडियो जिसमें मैंने आपको clutch release करना सिखाया and accelerator के साथ clutch कैसे आप release करते हैं अब मैं end में वो pro tip आपको बता देता हूँ कि clutch आपको कैसे एकदम अपने आपको master करना है तो master करने के लिए सबसे best method मुझे लगता है driving में trial and error trial and error काफी लोग जानते भी है and basically यहाँ पर आपको क्या करना है मैं आपको समझा देता हूँ कुछ नहीं करना है आपको car stroll करनी दो दिन दो तीन बार आप अपने मर्जी से clutch छोड़ के देख लिए car stroll हो जाएगी आपको उस समय experience हो जाएगा कि car कब move करने लगी थी कब मुझे clutch को थोड़ी देर hold करना चाहिए था कि car move करे then मैं clutch छोड़ दू पूरा तो यही चीज है कि car जैसे move करने लगती वो एक second आपको रुकना है एक second जब car motion में जैसे ही आ जाएगी आपको पूरा clutch release कर दिना simple यही चीज है आपको जैसे अब इस car में torque figure अलग है हर car में power and torque figure अलग होते है तो हर car का थोड़ा थोड़ा behavior भी clutch को लेके different होता है तो इसलिए मैं कहा रहा हूँ मैंने आपको यह चीज तो बता दी यह universal चीज है जो मैंने आपको बताई है लेकिन अब आप अपनी car में और master कैसे बन सकते है वही चीज है trial and error आप एक दो बार stroll करके देख लीजी एक दो बार अपने हिसाब से अलग-अलग position में clutch को release करके देख लीजे आपको खुदी समझ में आ जाएगा कि मुझे कब clutch release करना है और कब मुझे clutch को थोड़े जिर hold करके रखना है तो आपकी car इस according जब आप चलाएंगे तो कभी stroll नहीं करेगी तो hopefully मुझे लगता है इस वीडियो में आपको जो first gear में clutch उठाने की जो traffic में लोग फज जाते थे कई बार red light में तो ये वीडियो देखने के बाद आप नहीं फसेंगे और इसके बाद अब मैं ये वीडियो काफी लंबा हो गया मैं इसी में और चीज़ें आड करने आला था बट मुझे लगता है उसके लिए second part बनाना पड़ेगा तो second part में क्या होगा कि clutch brake साथ में दबाना है या केवल clutch दबाना है या केवल brake दबाना है तो ये चीज़ लोग confuse होते हैं कि हमेशा brake दबाते समय में clutch दबाना जरूरी है क्या तो वोथ situations मैं अगले वीडियो में explain करूँगा कि कहां पे brake और clutch दबाना है कहां पे सिर्फ brake दबाना है तो ये दोनों चीज़े अगले वीडियो में explain करूँगा फिलाल आप इस पर practice करिए एक दो दिन एक दो दिन बाद उसका भी वीडियो आ जाएगा तो बने रहीएगा इसी चैनल पे subscribe कर लीजेगा नीचे रटकर का बटन है मैं मिलता हूँ आप लोगों से नेक्स वीडियो में तब तक के लिए seatbel पहनी है, helmet पहनी है and safe चलिए, good bye झाल झाल झाल